नमस्कार, मैं pradyumn tiwari आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मित्रों, तीन ग्रहों का युति फल जानने के क्रम में आज हम बात करेंगे कि chandra और शुक्र के साथ में अन्य ग्रहों की युति का फल क्या होगा, और साथ ही आज हम जानेंगे कि chandra और shani के साथ में rahu अथवा ketu की युति का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी kundli में किसी भी भाव में किसी भी rashi में chandra और शुक्र किसी और एक अन्य ग्रह के साथ में बैठते हैं अथवा chandra और shani rahu अथवा ketu के साथ में बैठते हैं तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं।
मित्रों, यदि आपकी kundli में किसी भी भाव में किसी भी rashi में chandra, शुक्र और shani एक साथ बैठे हों तो जातक बुद्धिमान विद्वान होगा, जातक शास्त्रों का जानकार होगा, जातक बहुत मेहनती होगा, जातक अपना कार्य बहुत मन लगा करके करेगा, जातक शिक्षक, प्रवक्ता, कथावाचक, प्रवचनकर्ता, पुरोहित कर्म करने वाला, टाइपिस्ट, टाइपिंग करने वाला, लेखक, साहित्यकार का सहायक या फिर स्वयं साहित्यकार, जातक ज्योतिषी, धार्मिक अनुष्ठान करने कराने वाला अथवा संपादक आदि हो सकता है। जातक शिक्षा अथवा धर्म से संबंधित कोई भी काम करेगा तो जातक सफल होगा, जातक को लाभ होगा। जातक कुशल व्यापारी हो सकता है अथवा जातक वकील आदि भी बन सकता है। जातक सज्जन होगा और अच्छे स्वभाव वाला होगा। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि यदि kundli में chandra, शुक्र और rahu की युति हो तो क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी kundli में chandra, शुक्र और rahu किसी भी भाव में किसी भी rashi में एक साथ बैठे हों तो जातक नशीले पदार्थ का व्यापार करने वाला होगा। जातक शराब, रासायनिक ड्रग्स आदि का व्यापार करने वाला होगा। ड्रग्स का मतलब यहाँ पर दवाइयों से है। जातक ड्रग वाली दवाइयों का व्यापार करने वाला होगा। जातक वेश्यागृह, क्लब अथवा ठेके का मालिक होगा। वाइन शॉप आदि का व्यापार करने वाला हो सकता है। ऐसे लोग नाइट क्लब अथवा मौज मस्ती करने वाली चीज़ों का व्यापार करते हैं। जातक तामसिक प्रवृत्ति का होगा। जातक अति कामुक प्रवृत्ति का होगा। जातक के कई प्रेम संबंध बनेंगे। जातक का जीवन साथी सुंदर होगा। जातक विदेश यात्रा का शौकीन होगा और यात्रा करेगा भी। जातक बहुत फैशनेबल होगा, आधुनिक मिजाज का होगा। जातक को जीवन में अचानक से खूब धन लाभ होगा और अचानक से नुकसान भी होगा।
आइए अब हम बात कर लेते हैं कि यदि kundli में chandra, शुक्र और ketu की युति हो तो क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी kundli में किसी भी भाव में, किसी भी rashi में chandra, शुक्र और ketu एक साथ बैठे हों तो जातक साहित्य शास्त्रों का ज्ञाता होगा। जातक उदासीन प्रवृत्ति का होगा। जातक मन से अशांत परेशान रहेगा। जातक आलसी स्वभाव का होगा। हर समय कोई भी काम को टालने की सोचेगा, आलस्य करेगा और जातक अत्यधिक कामुक प्रवृत्ति का होगा। जातक चरित्र से कमजोर होगा। जातक चरित्रहीन भी हो सकता है। जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होंगी। जातक को गुप्तांगों से संबंधित समस्याएं भी हो सकती हैं। जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे अथवा विवाह में परेशानी होगी। जातक को अपनी पैतृक संपत्ति से संबंधित परेशानी होगी। हो सकता है कि पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई लीगल परेशानी हो जाए। जातक को धार्मिक कार्यों से अथवा सामाजिक कार्यों से अच्छा लाभ होगा। जातक कई विषयों का जानकार होगा। जातक को धर्म से जुड़े रहना चाहिए। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि यदि kundli में chandra, shani और rahu की युति हो तो क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी kundli में chandra, shani और rahu किसी भी भाव में, किसी भी rashi में एक साथ बैठे हों तो जातक मन से बहुत परेशान रहेगा, अशांत मन वाला होगा। जातक भावुक प्रवृत्ति का होगा, इमोशनल स्वभाव का होगा। जातक अपनी समस्याओं को लोगों से बताने के लिए आतुर रहेगा। ऐसे लोग अपनी समस्याओं का ढिंढोरा पीटते हैं, सबको अपनी समस्याएं बताते हैं कि हम ऐसे ऐसे परेशान हैं। जातक दूसरों से आशा भी बहुत रखेगा। यदि किसी ने कुछ बात कह दी कि हाँ ये काम हम कर देंगे तो उसी पे निर्भर हो जाएगा। जातक दूसरों की कमी भी बहुत ढूंढता है और अपनी गलती नहीं मानता है। जातक का जीवन संघर्षमय होगा। जातक को आर्थिक परेशानी होगी, धन कमाने में परेशानी होगी। जातक की माता का स्वास्थ्य कमजोर रहेगा अथवा जातक को अपनी माता का सुख कम मिलेगा अथवा जातक के अपनी माता से मतभेद होंगे। जातक जिद्दी स्वभाव का होगा। जातक अति कामुक प्रवृत्ति का होगा। जातक कोई नशा भी कर सकता है। जातक राजनीतिज्ञ, कूटनीतिज्ञ और चालाक प्रवृत्ति का होगा। जातक के कार्यों में रुकावटें आएंगी। जातक के काम देर से बनेंगे और जातक को अपने कार्यों का क्रेडिट भी नहीं मिलेगा। मित्रों, kundli में chandra, shani और rahu की युति ठीक नहीं है, ये अच्छा फल नहीं देती है। ऐसी स्थिति में जातक को अपने जीवन में बहुत सारी परेशानियां होती हैं, जीवन में बहुत उतार चढ़ाव आते हैं। यदि जातक को ज़्यादा परेशानी हो तो जातक को महामृत्युंजय मंत्र का जप प्रतिदिन करना चाहिए। ग्यारह बार अथवा एक सौ आठ बार हो सके तो बहुत ही अच्छा है। इससे जातक को मानसिक शांति मिलेगी। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि यदि kundli में chandra, shani और ketu की युति हो तो क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी kundli में chandra, shani और ketu किसी भी भाव में, किसी भी rashi में एक साथ बैठे हों तो जातक मानसिक रूप से परेशान रहेगा। लेकिन जातक अपनी परेशानियां किसी को बताएगा नहीं। जातक अंदर ही अंदर परेशान रहेगा, अंदर ही अंदर बहुत विचार करता रहेगा और मन से हमेशा दुखी बना रहेगा। जातक के कार्यों में रुकावटें आएंगी, जातक के काम देर से बनेंगे, जातक को अपने कार्यों का क्रेडिट नहीं मिल पाएगा। काम जातक करेगा, क्रेडिट कोई और ले लेगा। जातक का जीवन संघर्षमय होगा। जातक की माता का स्वास्थ्य कमजोर रहेगा अथवा जातक के अपनी माता से मतभेद होंगे अथवा जातक को अपनी माता का सुख कम मिलेगा। जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होंगी। कभी कभी जातक को रोग का भ्रम भी रहेगा। जातक को लगेगा कि हमें कोई बीमारी हो गई है, लेकिन जब जातक किसी डॉक्टर के पास जाएगा तो डॉक्टर बताएगा कि आपको कोई बीमारी नहीं है, लेकिन जातक को मन ही मन ऐसा लगता रहेगा कि हमें कोई बीमारी है। जातक भ्रम में बना रहेगा। जातक के ऊपर कोई ऊपरी प्रभाव भी हो सकता है, ऊपरी बाधा भी हो सकती है अथवा नज़र लगने आदि की समस्याएं बनी रहेंगी। लेकिन जातक ज्योतिष अथवा तंत्र मंत्र आदि में गहरी रुचि रखने वाला होगा और जातक मेहनती होगा। जातक को धर्म से जुड़े रहना चाहिए, जातक को लाभ होगा। मित्रों, chandra, shani और ketu की युति भी अच्छी नहीं मानी गई है। ऐसी स्थिति में जातक को अनेक परेशानियां होती हैं, जीवन में अनेक उतार चढ़ाव आते हैं। जातक को महामृत्युंजय मंत्र का जप प्रतिदिन करना चाहिए, इससे लाभ होगा।
मित्रों, आज हमने जाना कि chandra और शुक्र के साथ में अन्य ग्रहों की युति का फल क्या होगा। साथ ही हमने जाना कि chandra और shani के साथ में rahu अथवा ketu की युति का क्या फल होगा। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। नमस्कार।